हेलो गाइस, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप खुद की Splash Screen कैसे बना सकते हो। Splash Screen जिसे नहीं पता उसे मैं बता दूं कि कोई भी ऐप का जो फर्स्ट पेज होता है जिसमें उनका लोगो दिखता है, आप कोई भी ऐप ओपन करते हो तो पहले उसका लोगो दिखता है दो या तीन सेकंड के लिए, उसे एक Splash Screen कहते हैं। वो इसलिए होती है कि उस स्क्रीन में उनकी एक ब्रांडिंग भी हो जाती है और तभी के तभी उनका जो बैकग्राउंड का डेटा है उसकी ऐप का, तब तक वो लोड हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप खुद की एक Splash Screen कैसे बना सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग एक नई एक्टिविटी बनाएंगे और उस एक्टिविटी को नाम देंगे Splash Screen. तो यहाँ पे हमारी एक एक्टिविटी बन गई है और जब हम वही एक्टिविटी बनाते हैं तो वो एक्टिविटी की टोटल दो फाइल्स बनती है। एक होती है उसकी लेआउट फाइल जिसमें हम लोग फ्रंट एंड डेवलपमेंट करते हैं, मींस डिज़ाइनिंग करते हैं इस फाइल में, और उसी के साथ एक दूसरी फाइल बनती है जो कि होती है एक जावा फाइल, जिसके अंदर हम लोग सारी बैक एंड Coding करते हैं डायनामिक बनाने के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं एक क्लास बन चुकी है Splash Screen, जो कि एक्सटेंड करती है ऐप कॉम्पैक्ट एक्टिविटी को, जो कि उसकी सुपर क्लास है। और ये जो ऑन क्रिएट फंक्शन है ये सबसे पहला फंक्शन होता है कि जैसे ही हमारी एक्टिविटी बनती है तो इसके अंदर का जो कोड है वो एग्जीक्यूट होता है। तो हम लोग जो भी कोड करेंगे वो इन ब्लॉक्स के अंदर ही करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग डिज़ाइन कर लेते हैं हमारा लेआउट। तो मैंने कंस्ट्रेंट लेआउट यूज़ किया है क्योंकि मैं सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट यूज़ करने वाला हूँ जो कि है इमेज व्यू। तो मैं इस कंस्ट्रेंट लेआउट को पहले तो बैकग्राउंड दे देता हूँ हैश ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, मतलब कि ब्लैक कलर। आप कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर मैं एक इमेज व्यू डालूँगा, मतलब कि मैं एक इमेज दिखाना चाहता हूँ, और उसकी साइज़ मैं रैप कंटेंट रैप कंटेंट दे दूँगा कि जितनी साइज़ हो उस इमेज की उतने में वो फिट हो जाए। और उसके बाद मैं एक S R C attribute use करूँगा उसके अंदर इमेज लोड करने के लिए। तो मैंने लोगो करके एक इमेज पहले से ही ड्रॉएबल के अंदर डाल दी है, तो मैं उसका नाम यहाँ पे लिख दूँगा और ये आ गई। ये हमारे यूट्यूब के लोगो की इमेज है। अब ये कंस्ट्रेंट लेआउट है, तो कंस्ट्रेंट लेआउट के अंदर हमें सारे एट्रीब्यूट्स का एक कंस्ट्रेंट डालना पड़ता है, मींस इनके एंकर्स देने पड़ते हैं कि इन्हें कहाँ फिट करना है। तो मैं इसके एंकर्स दे दूँगा, मैं चारों साइड से इसके एंकर सिलेक्ट कर दूँगा और इस इमेज को अच्छे से सेट कर दूँगा इसकी लोकेशन पे सेंटर में ही।
और दैट्स इट, मैंने चारों साइड में एंकर डाल दिए हैं और सेट हो गई है इमेज। तो दैट्स इट, हमारी एक Splash Screen बन गई है। पर अब सवाल आता है कि ये ऐप को मैं खोलूँ और ये वाली स्क्रीन आए तो वो कितनी देर के लिए आए। जैसे कि मैं चाहता हूँ ये तीन सेकंड के लिए आए, तो उसके लिए अभी मुझे Coding करनी पड़ेगी और इसके लिए हम लोग इसकी जावा क्लास में जाएंगे और इसकी Coding यहाँ करेंगे। सो, अब हम लोग लिख लेते हैं कि हमें चाहिए क्या। हमें चाहिए कि हमारी जो Splash Screen एक्टिविटी है वो तीन सेकंड के लिए दिखे और दूसरा तीन सेकंड के बाद वो हमारी मेन एक्टिविटी के अंदर चली जाए। तो अब हम लोग दो चीज़ें यूज़ करेंगे। पहली चीज़ करने के लिए हम लोग हैंडलर यूज़ करेंगे और दूसरी चीज़ करने के लिए हम लोग इंटेंट यूज़ करेंगे। ये दोनों ही Android Studio की प्री बिल्ट क्लासेस हैं और हैंडलर जो है वो यूज़ होता है मल्टी थ्रेडिंग के लिए और इंटेंट यूज़ होता है एक एक्टिविटी में से दूसरी एक्टिविटी में जाने के लिए। हम दोनों का यूज़ करेंगे इस एग्जाम्पल में। सो लेट्स स्टार्ट. तो सबसे पहले मैं हैंडलर क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाऊंगा और उस हैंडलर की हम लोग पोस्ट डिले मेथड यूज़ करेंगे और उस पोस्ट डिले मेथड में एक आर्ग्यूमेंट डालनी पड़ेगी हमें जो कि एक रनेबल। रनेबल यूज़ करने से एक रन मेथड क्रिएट हो जाएगी। अब मैं पूरा एक कोड लिख देता हूँ और उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ कि इस कोड का मतलब क्या है। तो मैंने जो ये पूरा कोड लिखा उसमें मैंने एक हैंडलर यूज़ किया है, क्योंकि हैंडलर के अंदर एक पोस्ट डिले मेथड होती है जिसके अंदर हम आप बता सकते हैं कि ये जो एक्टिविटी है उसको कितनी देर तक हमें डिले करना है। डिले मतलब स्लिप, मतलब तीन सेकंड तक। मैंने यहाँ पे थ्री थाउजेंड मिली सेकेंड्स इसलिए लिखा है कि वो तीन सेकंड तक ये जो पोस्ट डिले है वो इसे रोक कर रख देगा और उसके बाद क्या करना है वो हम लोग इस रन के अंदर बता सकते हैं। तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि हम लोग इंटेंट यूज़ करेंगे, तो वो इंटेंट हम लोग इस रन मेथड के अंदर ही यूज़ करेंगे। तो हम लोग एक इंटेंट आई बना देंगे और इंटेंट का जो कंस्ट्रक्टर है वो दो आर्ग्यूमेंट्स लेता है। एक है कि आप किस में से ट्रांसफ़र होना चाहते हैं, तो हम लोग Splash Screen से ट्रांसफ़र होना चाहते हैं तो हम लोग Splash Screen डॉट दिस लिखेंगे। और दूसरी आर्ग्यूमेंट होती है कि हम लोग किस एक्टिविटी में जाना चाहते हैं, तो हम मेन एक्टिविटी में जाना चाहते हैं, तो हम लोग मेन एक्टिविटी डॉट क्लास लिखेंगे। और फिर हम लोग स्टार्ट एक्टिविटी नाम की मेथड यूज़ करेंगे और उसके अंदर हम लोग हमारा इंटेंट पास कर देंगे एंड दैट्स इट. लास्टली तुम लोग रेस नाम के फोल्डर में जो वैल्यूज़ फोल्डर है उसके अंदर जाओ और यहाँ पे जहाँ पे डार्क एक्शन बार लिखा है वहाँ पे नो एक्शन बार कर दो। इससे हमारा जो मेन एक्शन बार है वो हट जाएगा, तो हमारी जो Splash Screen है वो ज़्यादा अच्छी दिखेगी।
उसके बाद तुम लोग मैनिफेस्ट फोल्डर के अंदर मैनिफेस्ट फाइल में जाओ और ये जो तुम इंटेंट फिल्टर देख रहे हो, ये पूरा का पूरा कोड जो है उसे कट करो वहाँ से, और जो Splash Screen वाली जो ब्लॉक है, Splash Screen एक्टिविटी वाली में, उसमें जाके पेस्ट कर दो और इस तरह का आउटपुट आपको आपके फ़ोन स्क्रीन से दिखेगा। एक बार मैं वापस आपको दिखाता हूँ कैसे दिखता है इसको वापस लॉन्च करके। और आप देख सकते हैं कि तीन सेकंड तक हमारी Splash Screen दिख रही है और उसके बाद जो है हमारी जो एक्टिविटी है वो मेन एक्टिविटी में चली जा रही है। कई बार ऐसा भी सिनेरियो होता है कि वो लोग ऐसा कोड डालते हैं जिसमें उनका डेटा बाद में लोड हो जाए, उसके बाद ही एक्टिविटी मेन स्क्रीन में जाए। बट अभी के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं।